नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताने वाला हूँ कि कैसे आप अपने Redmi Note 9 Pro पर आप हीटिंग प्रॉब्लम फिक्स कैसे कर सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों अगर आपको हीटिंग का प्रॉब्लम आ रहा है, हीटिंग आपको सॉल्यूशन चाहिए तो आप इस वीडियो को पूरा ज़रूर देख लेना। मैं आपको सॉल्यूशन बताऊंगा, आप उसको फॉलो कर लीजिएगा, आपका जो हीटिंग का इशू है वो फिक्स हो जाएगा, ठीक है। तो हीटिंग दोस्तों कब होते हैं? हीटिंग दोस्तों अगर आप ज़्यादा गेमिंग करते हैं, हैवी गेमिंग जैसे कि पबजी और फ्री फायर, ठीक है, सीओडी, तो जितने भी इस तरह का गेमिंग है तो वो आपके फ़ोन को हीट कर देते हैं, क्योंकि दोस्तों आपके जो फ़ोन है वो कंटिन्यूसली रनिंग पे रहते हैं और काफ़ी ज़्यादा बैटरी यूजेस होते हैं और आपका डिस्प्ले ब्राइटनेस जो है उसके वजह से हो जाते हैं। तो ये सब के वजह से दोस्तों हीटिंग प्रॉब्लम आ जाते हैं, ठीक है। तो कैसे कैसे करके आप जो है इसको फिक्स कर सकते हैं, आज के इस वीडियो पर दोस्तों मैं आपको इसके जो सॉल्यूशन है वो भी दूंगा, आपको कुछ टिप्स दूंगा, ठीक है, कैसे करके इसके इससे जो है आप बच सकते हैं, कैसे करके आप जो है हीटिंग प्रॉब्लम को रिड्यूस कर सकते हैं, ठीक है। अगर हीटिंग हो जाते हैं आपके फ़ोन तो आपको क्या करना चाहिए, तो सब कुछ मैं आपको बताने वाला हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर अगर आपने अभी तक हमारा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके bell icon को क्लिक करें। यदि आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों मान लीजिए आप फ़ोन पे जो है फ़ोन केस यूज़ करते हैं, ठीक है, फ़ोन का केस यानी आपका बैक कवर, अगर आप उसको यूज़ करते हैं तो आप उसको रिमूव कर दें, ठीक है, तो उसको रिमूव कर दीजिए। ये दोस्तों सॉल्यूशन मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि जब आपका फ़ोन ज़्यादा हीटिंग हो जाता है तो आपको कैसे करके उसको नॉर्मल कंडीशन पर लाना है, ठीक है, कैसे करके जो है आप उसको कूल कर सकते हैं। तो फ़ोन केस वगैरह को आप रिमूव कर दें, उसके बाद अपना जो फ़ोन है उसको आप स्विच ऑफ कर सकते हैं डायरेक्टली, ठीक है। सनलाइट के आसपास में आपको नहीं रहना है। अगर सनलाइट आपके फ़ोन पे डायरेक्ट हिट करते हैं तो वो तो आपको हीट कर देगा, आपका जो फ़ोन है उसको हीट कर देगा सनलाइट, तो आपको इन सब से बच लेना है, ठीक है। और दोस्तों आप अपने फ़ोन को जो है फ़ैन के नीचे में रख सकते हैं। इससे क्या होगा दोस्तों, आपका जो फ़ोन है वो जल्दी से जल्दी यहाँ पर ठंडा हो जाएगा, ठीक है। हो सके तो आप फ्लोर पे जो है आप रख दीजिएगा फ़ोन को, तो उससे दोस्तों काफ़ी फ़ायदा होते हैं, आपके जो फ़ोन है वो जल्दी से जल्दी यहाँ पर कूल हो जाते हैं, ठीक है। तो उतना ज़्यादा खतरा यहाँ पर नहीं रखते, क्योंकि दोस्तों ओवर हीटिंग जब होते हैं फ़ोन तो दोस्तों वो ब्लास्ट करने का यहाँ पर ख़तरा हो जाते हैं, ठीक है। तो आप जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी फ़ोन को कूल कर दीजिए। <clears throat> लेकिन दोस्तों यहाँ पर गलती से भी आप फ़ोन को जो है फ्रिज, ठीक है, कूलर, तो इन सब में आपको नहीं रखना है, ठीक है। इससे आपका फ़ोन जो है वो ख़राब हो जाएगा, तो आपको ये सब नहीं करना है। और अभी दोस्तों ये तो मैंने आपको बता दिया कि कैसे आप जो है फ़ोन ओवर हीटिंग हो जाते हैं तो कूल कैसे करना है। अभी दोस्तों हीटिंग हो रहा है तो आपको क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, ठीक है। तो सब कुछ दोस्तों यहाँ पर मैं आपको बताने वाला हूँ। तो अभी दोस्तों कैसे सॉल्व करें, तो जब भी आप फ़ोन को गेमिंग करते हैं, फ़ोन यूज़ करते हैं, ठीक है, तो आपको वो चार्जिंग करते वक्त नहीं करना है। मान लीजिए आप फ़ोन को चार्जिंग करते करते फ़ोन यूज़ कर रहे हैं और डेटा कनेक्शन ऑन है, ठीक है, तो उससे फ़ोन जो है ओवर हीट हो जाते हैं। तो आपको ये सब नहीं करना है। अगर आप चार्जिंग पे गेमिंग वगैरह करते हैं तो अभी आपको नहीं करना है, तो उससे आपका जो है काफ़ी खतरा हो जाता है, यहाँ पर फ़ोन ब्लास्ट हो जाता है कभी-कभी, ठीक है। ओवर हीट की वजह से फ़ोन ब्लास्ट होते हैं, दूसरे किसी भी रीज़न से नहीं है। तो ये आप एक बार चेक कर लीजिए, ठीक है, जब भी आप गेमिंग करते हैं और अगर आपका फ़ोन ओवर हीट करते हैं तो आप दोस्तों लॉन्ग ड्यूरेशन हैवी गेमिंग नहीं करना है, ठीक है, यानी कि लंबे लंबे गेमिंग आपको नहीं खेलना है। मान लीजिए आप एक घंटा दो घंटा रिपीटेडली खेलते हैं तो आपको ओवर हीटिंग का प्रॉब्लम आ सकते हैं। तो आधा घंटा या तो फिर चालीस मिनट इतना आप खेल सकते हैं, ठीक है। लेकिन दोस्तों यदि आपका फ़ोन हीटिंग भी होता है तो कम से कम एक घंटा तो आप प्ले ही कर सकते हैं, ठीक है, लेकिन उससे ज़्यादा नहीं, उससे फ़ोन ओवर हीटिंग होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। तो लॉन्ग गेमिंग आप करना छोड़ दीजिए, ठीक है। और उसके साथ ही साथ दोस्तों बैकग्राउंड ऐप जितना भी ऑन है सबको क्लोज़ करके ही आप यूज़ कीजिए फ़ोन को। साथ ही साथ दोस्तों आपका जो यहाँ पर स्टेटस बार है, आपका नोटिफिकेशन शॉर्टकट बार, तो आप दोस्तों यहाँ पर चेक करें ब्लूटूथ, ठीक है, लोकेशन और सिंक्रोनाइजिंग, जितना भी यहाँ पर दोस्तों जो बैटरी कंज्यूम करने वाला फ्यूचर्स है, आप उनको जो है दोस्तों बंद करके रखिए, ठीक है। आपको दोस्तों वो सब यूज़ नहीं करना है। यदि दोस्तों ब्लूटूथ वगैरह काम नहीं है अभी तो बंद कर रख, बंद करके रख दीजिए। लोकेशन वगैरह यूज़ नहीं करे तो बंद कर दीजिए, इससे ओवर हीटिंग हो जाते हैं फ़ोन, ठीक है, क्योंकि दोस्तों चल रहे होते हैं आपकी डिवाइस, ठीक है। तो आपको ये सब करना है। और उसके बाद दोस्तों अगर आप जो है यहाँ पर बहुत ज़्यादा एप्लीकेशन यूज़ कर रहे हैं एक ही साथ में, ठीक है, आप यूट्यूब यूज़ कर रहे हैं या फिर आप मल्टीटास्किंग फीचर यूज़ करते हैं, तो उसमें भी दोस्तों काफ़ी बार जो है ओवर हीटिंग का प्रॉब्लम सामने आया है, तो आपको वो सब भी नहीं करना है। साथ ही साथ दोस्तों यदि ओवर हीटिंग होते हैं तो आप दोस्तों अपने फ़ोन के जो सॉफ्टवेयर है उसको अपडेट ज़रूर कर लीजिए, ठीक है। फ़ोन सॉफ्टवेयर अपडेट करने से दोस्तों ओवर हीटिंग का प्रॉब्लम जो है धीरे धीरे करके घट जाते हैं। तो आपको ये सब चीज़ें जो है ध्यान पे रखना है और इन तरीके से ही दोस्तों आप ओवर हीटिंग के प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने आपको ये भी बता दिया कि कैसे आप जो है ओवर हीटिंग होते हैं तो कूल कैसे करना है और ओवर हीटिंग हो रहा है फ़ोन तो दोस्तों आपको क्या क्या करना चाहिए, ठीक है। तो ये सब दोस्तों है ओवर हीटिंग का सॉल्यूशन। और दोस्तों जब भी आप जो है अपने फ़ोन को यूज़ करते हैं तो ब्राइटनेस ज़्यादा आप बिल्कुल भी मत दीजिएगा, इससे हीट ज़्यादा होते हैं, ठीक है। और यहाँ पर दोस्तों आप ये चेक कीजिए, अगर आपके फ़ोन पे कोई भी थर्ड पार्टी एप्लीकेशन है, बैड एप्लीकेशंस, तो आप उनको अनइंस्टॉल ज़रूर करें, क्योंकि दोस्तों वो एप्लीकेशन अच्छे नहीं होते फ़ोन के लिए, ठीक है। तो आपको वो सब चीज़ें ध्यान पे रखना है और ओवर हीटिंग प्रॉब्लम को सॉल्व करना है। आज के इस वीडियो पर बस इतने ही। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं। Thanks for watching.